नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज मैं आपके सामने वास्तुशास्त्र के अनुसार पूर्व मुखी घर का एक प्लान लेकर आया हूँ। ये जो प्लान है ये बिल्कुल वास्तु के अनुसार निर्मित है और ये पूर्व मुखी है। आइए हम एक एक करके सभी चीज़ों को स्पष्ट करते हैं। इसकी मैं सबसे पहले मेजरमेंट की बात कर लूँ तो यहाँ से यहाँ तक इसकी लंबाई 50 फीट है और इसकी चौड़ाई जो है 30 फीट है, 50 इंटू थर्टी। ये एक सब्सक्राइबर की रिक्वायरमेंट के अनुसार जो है रेडी की गई है। मैं उसे बता रहा हूँ किस प्रकार से आपको चीज़ें इसमें बताई गई है। ये 30 फीट है, इसका मुख्य एंट्रेंस द्वार ये है और ये एक बड़ा गेट दिया गया है। ये इनका एक लंबा सा ये 10 फीट चौड़ा गलियारा छोड़ा गया है, क्योंकि इन ये चाह रहे थे क्या कि इन्हें दो गाड़ी पार्किंग के लिए या आप दो गाड़ी से अधिक भी हो सके तो मैं पार्किंग करूं, तो ये यहाँ पार्किंग कर सकते हैं। 10 फीट चौड़ी ये जगह छोड़ी गई है। और जगह जब किस अनुसार छोड़ी गई है तो वास्तु के रूल, वास्तु का रूल कहता है कि जगह जब भी आप छोड़ें घर में तो उत्तर की ओर खुला छोड़ें, नॉर्थ साइड में, और पूर्व की ओर। तो इसका पूर्व दिशा में तो मुख है, अर्थात रोड इसका पूर्व में है। तो इसके लिए डोर अलग दे दिया गया है, क्योंकि व्हीकल अंदर करना है डोर अलग है, और वास्तु के अनुरूप आने जाने के लिए डोर जो है वो यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर बिल्कुल जो है चौथे पद में डोर दिया गया है, यहाँ से ये अंदर प्रवेश करें। चलिए, ये यहाँ से यदि व्हीकल लेके अंदर जाते हैं तो यहाँ व्हीकल यहाँ तक लग सकता है इजी वे में। ये यहाँ पर बोरिंग दी गई है, जल की व्यवस्था बिल्कुल ईशान कोण में ये जल की व्यवस्था दी गई है। और यहाँ पर दी गई है सेप्टिक टैंक नॉर्थ और वेस्ट के कॉर्नर में घर के बाहर। क्योंकि सेप्टिक टैंक प्रयास यही रहना चाहिए कि घर के यदि बाहर हो, विशेषकर कंस्ट्रक्टेड एरिया के बाहर, तो ये शुभ माना जाता है। और वो चाह भी रहे थे कि इस प्रकार से बनाएं, जगह थोड़ी छूट भी जाए तो अच्छा है, व्हीकल लगा लेंगे। तो यहाँ पर ये सेप्टिक टैंक है, यहाँ जल की व्यवस्था है, ये सेप्टिक टैंक है। यहाँ से चलिए प्रवेश करते हैं तो सामने जो है ये छोड़ी गई है 4 फीट की जगह। सामने घर के सामने अवश्य थोड़ी जगह छोड़नी चाहिए, 4 फीट की जगह। अंदर प्रवेश करते हैं तो ये बरामदे में आ जाते हैं। बरामदे की बात कर लें तो आठ बाय आठ, आठ फीट लंबाई, आठ फीट इसकी चौड़ाई, ये बरामदा है। घर में बरामदा देने से क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति थर्ड पर्सन आपके घर में आता है तो वो बरामदे में बैठता है और घर के अंदर की चीज़ें से उन, उनका जो है किसी प्रकार का ये मतलब इंटरफेयर नहीं होता है। घर में अंदर में कौन है, क्या है, कैसे है, कुछ पता नहीं चलता है। इसलिए घर में बरामदा देना आवश्यक समझा जाता है। प्राचीन काल से ये रूल रहा है। तो ये बरामदा दिया गया है। बरामदे से जैसे अंदर प्रवेश करते हैं ये हॉल है। हॉल जो है बहुत बड़ा तो नहीं है, 8 फीट चौड़ा है और ये 25 फीट लंबा हॉल है। मतलब काफ़ी बड़ा एरिया इसका काफ़ी बड़ा है, थोड़ा लंबा है लेकिन एरिया ये काफ़ी बड़ा है। यहाँ सीढ़ी दी गई है। सीढ़ी किस प्रकार से दी गई है तो 10 फीट चौड़ाई में सीढ़ी है। सीढ़ी दक्षिण दिशा में है, वास्तु के अनुरूप। ये सीढ़ी इस प्रकार से रोटेट करके ये ऊपर चले जाएंगे और सीढ़ी के जो बीच का स्थान होगा ये डाइनिंग के रूप में यूज आएगा। अर्थात यहाँ पर आप डाइनिंग टेबल लगा के, चूंकि सीढ़ी के नीचे का स्थान क्या होगा वो खुला रह जाएगा, सीढ़ी ऊपर चली जाएगी, तो डाइनिंग के रूप में यूज कर सकते हैं, चूंकि 10 फीट इसकी चौड़ाई रखी गई है।
आग्नेय कोण वाले क्षेत्र में आपको रसोई घर दिया गया है दस बाई आठ, अस्सी स्क्वायर फीट का ये दस फीट है और ये आठ फीट है, एट्टी स्क्वायर फीट का ये रसोई घर आपको दिया जाता है। इसी हॉल से जो है एक रूम यहाँ मिल जाता है आपको बारह बाई दस का। एक स्टैंडर्ड साइज होते हैं ट्वेल्व और ट्वेंटी, तो ट्वेल्व और ट्वेंटी का ये यहाँ से यहाँ ट्वेल्व है और ये टेन है, अर्थात 120 स्क्वायर फीट का ये रूम मिल जाता है। यहाँ पर एक लैट्रिन बाथरूम है, ये चार फीट चौड़ा है और इसकी यहाँ से यहाँ तक बात करें तो ये लगभग नौ फीट है। चार बाय नौ में शौचालय बाथरूम है जिसको अंदर से यूज करना है। और नैऋत्य कोण वाले क्षेत्र में आर वन दिए गए हैं, ये भी बारह फीट है और यहाँ पर ये दस फीट है। पीछे में दो फीट जगह छोड़ा गया है वेंटिलेशन के लिए। तो देखिए ये ग्रीन से जो है, ये ग्रीन से पूरा कैंपस है इसमें, ये ग्रीन से हमने पूरा कैंपस बनाया है। ये ब्लू से कंस्ट्रक्टेड एरिया है, येलो से हमने जितने भी साइन दिए ये सभी विंडो है। इसमें एक शौचालय बाथरूम बाहर से दिए गए हैं कि बाहर से अगर यूज करने हो, गेस्ट को यूज करने हो, कोई हो बाहर से, चूँकि घर के अंदर में लोगों को कुछ अच्छा भी नहीं लगता है, तो यह बाहर से यूज करने के लिए एक शौचालय बाथरूम यहाँ पर दिया गया है कि इस शौचालय बाथरूम को आप बाहर से यूज कर सकते हैं। ये नौ फीट चौड़ा, नौ फीट लंबा और चार फीट चौड़ा शौचालय बाथरूम ये दिया गया है। तो आप देखिए वास्तु के अनुरूप ये प्रॉपर बना हुआ है। पचास और तीस मेजरमेंट है इसका, फिफ्टी और थर्टी। इसमें एक लंबा सा जगह यहाँ छूट रहा है उत्तर की ओर। एक तो आपका घर खुला खुला लगेगा और आपकी सभी गाड़ी की पार्किंग भी हो जाएगी और वास्तु का संतुलन भी यहाँ पर बना रहेगा। तो आपके पास सब सभी मेजरमेंट लिखे गए हैं, कहीं कोई समस्या नहीं है। ये देख लीजिए सारे मेजरमेंट को हमने इसमें लिख दिया, बिल्कुल लिख दिया, कहीं आप इसे देखकर समझ सकते हैं कि कहाँ कौन सी चीज़ों को एडजस्ट किया गया है। तो यह है पूर्व मुखी घर वास्तुशास्त्र के अनुसार। मिलते हैं अगले अंक में, पुनः बात करेंगे। धन्यवाद।